हेलो एवरीवन, आज मैं आपसे इमली की खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी शेयर करूंगी। तो यहाँ पे मैंने इमली को भिगोने के लिए रख दिया था। मैंने इसको करीब करीब तीन घंटे के लिए भिगोया था। आप चाहे तो इसको ओवरनाइट भी भिगोने के लिए रख सकते हो, या फिर इसको गर्म पानी में भिगो लीजिए और भी जल्दी ये सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे हम इसको छान लेंगे अच्छी तरह से। इसके जो सीड है वो भी अलग हो जाएंगे और जो इसमें रेशा होता है ना वो भी अलग हो जाएगा। तो हम इसका पल्प निकाल लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। ये जो इमली की खट्टी मीठी चटनी है, आप किसी भी तरह के चाट के साथ इसको खा सकते हो। आजकल वैसे भी गर्मियों का टाइम है तो चाट तो बनते ही रहते हैं घर पे। तो इसको आप स्टोर करके भी पंद्रह बीस दिन तक आराम से रख सकते हो। यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से छान लिया इसको। अब चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस में। यहाँ पे थोड़ा सा मैं ऑयल लिया है, सिर्फ दो चम्मच के करीब करीब। जैसे ही ऑयल गर्म होता है हमारा, हम इसमें डाल देंगे हींग। डाइजेशन के लिए भी अच्छा होता है और टेस्ट भी अच्छा आएगा। इसमें डाल दिए मैंने दो चम्मच मगज़। इनको हम भून लेंगे। ये जो इमली की चटनी होती है, ये मगज़ इसमें काफ़ी अच्छे लगते हैं। सिर्फ डेढ़ दो मिनट तक हम इसको भूनेंगे। धीरे धीरे ये फूलना स्टार्ट हो जाएंगे। इमली भिगोने के बाद इसमें सिर्फ दस बारह मिनट का टाइम लगेगा बनाने में, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ इसमें गुड़। गुड़ को मैं ऑलरेडी पानी में भिगोने के लिए रख दिया था ताकि ये एकदम से डिज़ोल्व हो जाए। अब हम यहाँ पे गुड़ को पिघलाएंगे। हाई फ्लेम पर इसको डिज़ोल्व होने देंगे हम। यहाँ पे गुड़ और इमली की क्वांटिटी का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जितनी आपने इमली ली है उससे डबल क्वांटिटी में आपको गुड़ लेना है, तभी आपकी परफेक्ट चटनी बनेगी। तो यहाँ पे गुड़ डिज़ोल्व हो चुका है इसमें। इसके बाद जो हमने पल्प रखा हुआ है ना इमली का, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसमें थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया था पल्प में। कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से पतली कर लीजिए, थोड़ा सा पानी ऐड करके। पाउडर मसाले ऐड कर रही हूँ यहाँ पे। लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा नमक लिया है, उतनी क्वांटिटी में काला नमक। और इसके बाद में डाला है इसमें चाट मसाला। इसके बाद ऐड कर रही हूँ सौंठ, अदरक का जो पाउडर रहता है। यहाँ पे भुने हुए जीरे का पाउडर ऐड किया है मैंने। ये सारे स्पाइसेस इसके लिए बिल्कुल ज़रूरी है, तभी आपकी चटनी एकदम परफेक्ट बनेगी। अब इसके बाद हम इसको पकने के लिए रख देंगे और हाई फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता है मिक्सचर हमारा, और इमली भी अच्छी तरह से नहीं पक जाती है इसमें। इसमें हाई फ्लेम पर पकाते हुए आपको छः से सात मिनट का टाइम लग जाएगा इतनी सी क्वांटिटी को बनाने के लिए। बीच बीच में स्टर करते रहिए इसको, धीरे धीरे ये गाढ़ी होनी स्टार्ट हो जाएगी।
यहाँ पे जो चटनी है ना हमारी गाढ़ी हो चुकी है। ये देख सकते हो आप, एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। क्योंकि जब ये ठंडी होगी ना और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा करने की इसको ज़रूरत नहीं है। वैसे भी आप चेक कर सकते हो, back of the spoon check कर लीजिए। अगर ये इस तरह से अच्छे से कोट हो रहा है ना तो आप समझ लीजिए कि आपकी जो चटनी है उसकी कंसिस्टेंसी एकदम से परफेक्ट है। तो यहाँ पे हमारी चटनी बन के रेडी है, इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तो अब आप देख सकते हो हमारी जो इमली की खट्टी मीठी चटनी है बन के रेडी है। इसके बाद आप इसको किसी भी एयर टाइट कंटेनर में फ्रिज में रख सकते हो। पंद्रह बीस दिन तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप भी ज़रूर ट्राई करें।